अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब मुझे राजकुमारी को बताना होगा काहितरी मेरा सारा खेल खराब करके तुम्हारे हिम्मत कैसो ही मुझे फोन करने की ऐसा है कि अभी तो तुम्हारा खेली खराब हुआ है अगर मेरे बात नहीं सुनी ना जंदी की खराब हो जाएगी तुम्हारी तुम्हारी वो सौटेली बेटी मॉली और उसका वो दोस पिहान हमारी होटल के कमरे तकाव गया है क्या पिहान तुम्हें पक का यकीन है यही कमरा है हाँ चोटी मा के कहने पर मैंने ही बुकिंग करी थी पड़ी लोग तरवाजक आए नहीं खोल रहे हैं देखो कुछ भी करो पर तुम्हें उनके हाथ में आने चाहिए कुछ भी करके निकलो वहां से समझ कही मा अब क्या करें तो क्या करें तो क्या करें कुछ सूचती मैं हलो हलो ऐसा है में रूम नंबर 202 से बोल रही हूं अगर 50,000 कमाना चाहते हो अभी तो बस मेरा एक छोटा सा काम करना होगा तुम्हे मा हमें पूरा भरोसा है अमारी दोस्ती पर इस रिस्ते के लिए क्यादार कभी मनानी करेगा हम चाहते हैं कि आप भी हमरे सांथ रिस्ते की बाद करने चलिए माजी वो वो बिहान और मॉली अरे अपका क्या मुझ हो सीदे है हाथ पार कर दी है माजी थाको सहाब खुद को निर्दो साबित करने के लिए वो दोनों गायतरी की होटिल पहुच गए है और उन्हें डरा दमकाकर अपने रिष्टे के बारे में जुद बुलवाना चाहते हैं अरे आप लोग जिन्ने ढून रहे हैं वोलत तो अभी अभी पिछे के रास्ते से निकल गए क्या? मतलब सरूर उन्हें में अद्धेवे देखिया होगा बिहार चलिए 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 उसके पेले वो निकल जाए में चलिए यहां से, मैंने उन्हें दुसरा अश्ते देश दिया है यहां तो कहीं नहीं है वो, कहीं भाग तो नहीं गए जरूर उससरफ गयोंगे, चलो प्यार Molly, Molly… Molly, उस मैनेजर को कैसे पता कि हम उन्हें बूड रहे हैं? अब इती जोर जोर से दर्वाल सा पिटेएंगे, तो पता नहीं चल जाएगा कि कहा है यहीं, Molly, हम उन्हें से मिलने भी आसकते थे लेकिन उस मैनेजर को कैसे पता कि हम उन्हें ही ढून रहे हैं अब लगाया ने तब में अपनके लगते बहला दिमाग इसका मतलब वो मसाजर भी उचे मिला हुआ है मैंनेजर हाँ कुछ तो गर्बड है चलो मेरे साथ चलो रुकी अब आपनो बाग गए तो मेरे पैसे कौन देगा पहले पैसे दीजिए अजसा है कि सब को पैसे की पड़ी है माल आओ एक रुपय यहां पर यह लो मुझे उस भी आप यहां से और मान नी खान गए चलो यहां से चलो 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 जानता था मैं तुम लोग यही होगे कहे काम से और किनू मुवी पैसे अज़रा जलती अज़रा जलती अज़रा ज़ाओ तुम तो यहां अबेर तीनों लोकों से न्यारी है काशी, सब का न्याय करती है औरे, अब क्या चाहिए तुम दोलों को? मदद, पापा की पेटी बढ़ने में आपकी छोटी सी मदद चाहिए मदद ना करने पर हम का करते हैं, यह तो यादी होगा आपको साहे है, कि पुष्पन से हाथ उठ रहा है हमारे उपर इसलिए अब तू को उस पहले सी पता चंजाता है कि क्या पैट रहा है छोड़ो मुझे, पहले आप पुरी बात समझे, सुनिए पुष्पन से जिस दोस ने हन मुश्किल में हमारा साथ तिया अजुसी के रिष्पे पद्लांचे निखा दिया आप में इसलिए अब चुप चाप पापा के सामने सब कुछ सच-सच बोलेगी आप समझे तुम समझे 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 इहान के सुल्व? सौल्व सौल्व जल्दी करो अरे मौ ते छोड़ सब को सच-सच बड़े बाउजी के सामने कह देना समझे गाए चलो उन्हें का लगता है कि वो जो जब अधस्ति करके गाय अत्मी और रोहन को हिहां ले आएंगे तो हम उनकी बात पर विश्वास कर लेंगे कि उन दोरा के रिष्टा नहीं हम अभी बिहान से कुछते हैं इस बारे में थाकूर साहां जो अपने रिष्टे की सच्चाई को सुईकार में ही कर सकते उन्हें फोन दों के क्या फाइदा मुझे तो लगता है कि मौली की शादी हमें इस गाउं से और बिहान से कहीं बहुत दूर कर देनी चाहिए ताकि बार-बार खड़ी होने वाली समस्या जड़ से खतम हो जाए बहुत ही कह रही है बेटा इन दोनों से जबरदस्ति करने का मतलब है ये दोनों अपने रिष्टे को लेके इमानदार नहीं है अगर दोनों साथ रहें तो ना जाने कौन से नए गुल खिलाएंगे यहां कि अगर शादी को नहीं कर लेंगे और नहीं है साय कि मेरे लिए सबसे बड़ा पैसा है और साथ दिखता है तुम दोनों की आखों में प्यार तो शादी क्योंने कर लेंगे तुम दोनों आप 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 तुम्हारी उस्तो अना किसी दिन हमी भारतेगा देवी जी तुम्हारी ही देने यह ना तुम्हें वह फोन तोड़ा होता ना हम यह फसे होते और ना मुझे गुछ जाता और हाँ ना कहरे लिख्टेस्ताम और बार बार कितने बर यह आजिल होगी देखो उसके लामें सारी बोलाता हृँ किया आ तो इसके लिए मैं सवारी बोलता हूँ पारी ओरी इसा है जब राज कुमारी की सचाई तुम्हारे रसामने आ गई थी कि तक तुमने फोन क्या थोड़ा ये बात हमारी कुछ समझ में नहीं आई अरे माजी आप कुसी फिक लड़का है ना अगर एक बेटी होती तो आप समझती कि माँ बेटी का रिष्टा कैसा होता है कि अगर तुमें इतनी फिकर अपनी सौतेली मा की तो उनकी सचाई लाने के लिए हमें क्यों घजीट रही हो अपने साथ उका है कि हमारी दोस्ति की रिष्टे पर दाग लगा है करू ना लगा होता ना तुम चोटी मा का नाम केसी के सामने नहीं आने देते तुम अपने पहले माली मोली अम लोग केसी पिकनिक पे नहीं निखले जो तुम आप इंपल की सारी बात हमें बत्राम करने वालों से कर रही हो सारी सारी व काया ना हम वह ओनों में बह गएगए तेखो, हम चितने भूलेग दिखते हैं, उतने खुंकार भी है, चुप चुप बेठो, जितना भूला हुतना करो सीट बेल्ट लगाओ, हाँ के लिपते साब मा ये केबल दो बच्चों का नहीं, बल्कि दो परिवारों की बात है अगर वो बच्चपनी की वज़ा से अपने जिम्मेदारी से भाग रहा हैं, तो हमारी जिम्मेदारी और भी पड़े जाती है हम जाना है केदार से बाग करने के लिए रिष्टे की अब पर ठाको साब, ठाको साब ये रिष्टा नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता, हमें तो कोई बजा नहीं दिखती बेटा, बहुत बिल्कुल ठीक कह रही है हम ठाकुर है, वो बिरामन है, वाना कि तुम ये सब नहीं मानते हो, पर समाज तो मानता है न? ठाकुर साम, आपका दिल बहुत बड़ा है, आप तो पत्थर को भी भगवान बना देते हैं पर वो सुलक्षना ऐसी नहीं है कहीं उसने अपने ओछे पन में कुछ ऐसा वैसा कह दिया तो हमारी क्या इज़त रह जाएगी नहीं, नहीं, माजी, मुस्तो नहीं देखा जाएगा अपने खांधन की इजददाओं पे लगते वे, नहीं माजी ना पहुंदा, राज कुमारी जी आपकी बात बिलकुल सही है लेकिन हमें हमारी दोस्ती के उपर पूरा भरोसा है दोनों परिवार एक है, दोनों परिवारों की परिशानी एक है, इस्जद एक है तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, कुछ नहीं होगा इस मॉली को पैर में चुबे कांटे की तरह, मैं जितना दूर फेगना चाहते हूँ यह उतने ही, मेरे कले की फास बनती जा रही है अगर यह यहां रही, तो मेरा सच कभी भी सामने आ सकता है मुझे कुछ करना पड़ेगा